अन्यता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा मुझपरपूर पहुंचे जहां उन्होंने विधान सवाव चुनाव में बीजेपी की जीत का दावा करते हुए कहा कि बिहार का जनादेश एक बड़ा संकेत देगा जिसमें सुशासन और पुशासन का वरी करन होगा वहीं परशांत की सोर पर प्रतिक्रिया देते हुए विजय सिन्हा ने कहा कि परशांत की सोर नितीज कुमार के प्रिये हैं राश्टिये पुलिस संस्मरन दिवस का कारिक्रम मनाया गया इस कारिक्रम में कई बड़े अधिकारी मौजूद रहे बतादे कि या दिवस उन पुलिस कर्मियों के लिए मनाया जाता है जो अपने करतब के दवरान शहिद हो गए थे इस दौरान कोशी रंज के पुलिस उपमाहनिरिक चक शिवदी प्लांडे और पुलिस अधिक चक लीपी सिंग ने शहीद असमारक पर शहीदों को शर्धान दे दी पुलिस के लोग हैं कि पिछने वंच शहीदों जिसमें विहार राज्य के हमारे साथ साथी भी है और ये 1959 से 1959 में घटना हुई थी इसके पाद जो आईजी कॉन्फिर्स हुआ था उसके वारी नर्ने लिया गया था सपा के पुर्व राष्टी अध्यक्ष मुलायम सिंग यादो के दस्वी के आउसर पर मरजापुर में शांती पाठ का आयोजन किया गया जसमें 51 तर्थ प्रोहितों ने वैदिक मंत्रोचार का पाठ किया आज सद्धे निता जी के तसमा है उसी के उपलच में हम लोग यहाँ बिन्धिया चल्धाम में एक्याउन पंडितों द्वारा नेता जी के आत्मा के सांती के लिए सांती पाठ का आयोजन किया ज़र चंदौली के सदर कोतवाली चेतर के लीलापुर गाउं के समीप नाले से एक युवा का शौब रामत किया गया है जिसके बाद इलाके में हड़कम मज गया पता दे कि मिर्तक के शिनाक्त शेरुका गाउन निवासी के रूप में हुई है वहें मिर्तक के परजन मामले में हत्या की आश्रंकाद जता रहे हैं दूसरी और सूचना पर पहुंचे पुलिस ने शौब को कबजे में लेकर पुष्ट माटम के लिए भेज दिया है यह शेरुका गाउं के निवाशी है शेलेंदर कुमार भारती यह परसों साम से घर्षे वनलों गुमसुदा थे कल शाम को इनके घरवाणों थाने को सूचित किया था आज निकी ड़ड़ी जो है एनेश्य किनारे नाले में दभी पाई गई है है यह सा प्रतीत होता है कि इनकी हत्या करके लाज को छुपाए गया है वो ड्यूटी करके रीटर्न हो रहे थे जब साथ बजे तो उनको हमने देखा रोड़ पर आते हुए गर जाने के बाद हमें पता नहीं था कि घर नहीं आए हमें लगा कि घर पर हमसे पहले आ गया है और जब हमें पता चला तो लगे कि कॉल करने कॉल करते करते हम लोग 12 बजे राद तक कॉल किये रिंग पूरी जा रही थी लेकिन पीक अप कोई नहीं कर पा रहा था और आया के विदुना कोतवाली छित्र के पिज़ाओडा ग्राम में तेज रफ्तार डंपर ने स्कूल जा रही छात्रा को रौन दिया जिसमें मौके पर ही उसकी मौत को गई जिसके बाद सूचना पर पहुंचे पुलिस ने ट्रक को कबजे में लेकर शौ को पुश्ट माटम के लिए भेज दिया है और आगे की करभाई में जुट गई है